hello students, next देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है आपको। यहाँ पर फंक्शन गिवन है, वही u into we लगा देंगे अपन। तो फंक्शन हमारे पास है, एक सेकंड कलर ले लेते हैं अपने पेन का, ये लेते हैं इस बार, प्लस बी होल स्क्वायर, ठीक है। This is u and this is v। F dash x कैसे निकालते हैं, u का करना है पहले, v को एज इट इज रखना है आपको, ठीक है। Then plus c x plus d, इसका करना है आपको पहले स्क्वायर वाले का, है ना, और a x plus b as it is रखना है। और इसका करोगे तो देखो यहाँ ए कांस्टेंट और इस एक्स का वन हो गया, बी कांस्टेंट हुआ तो डायरेक्टली इसका जीरो हो जाएगा। इसका एज इट इज रखना है। देखो इसका कैसे करेंगे, पहले पावर आगे आती है, बिल्कुल सर, फिर अंदर वाली चीज एज इट इज रहती है ना, फिर इस अंदर वाली चीज का करते हैं अपन, तो सी एक्स का क्या हो जाएगा, सी और एक्स का वन और डी का जीरो। समझ में आ रहा है, थोड़ा चेन के हिसाब से चल रहा है ये। और ये a x plus b as it is. इधर देखो यहाँ ओनली ए बचेगा, यहाँ सी एक्स प्लस डी का होल स्क्वायर बचेगा, यहाँ two C x plus d बचेगा और सी बचेगा, यहाँ पर ए एक्स प्लस बी बचेगा। अब देख लो इसमें से कुछ कॉमन निकालना चाहो तो c x plus d common लिख सकते हो, फिर आप अंदर a plus two c a x plus b लिख सकते हो, बाकी है ना, बाकी ऊपर वाला भी ठीक है आंसर। ये हो गया कंप्लीट फोर।